सो है गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन ओवरसीज बैंक, जिसे आप लोग आईओबी के नाम से भी जानते हो। तो प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान आपने देखा होगा जो पीएसयू बैंक्स हैं उन सभी के अंदर हमें काफ़ी शानदार रैली बनते नजर आई। उनमें से ये एक शेयर भी है जिसके अंदर काफ़ी शानदार रैली बनी है। लगभग बीस परसेंट का अपर सर्किट लगा था। लास्ट में जाकर आप लोग देखोगे अपर सर्किट खुल गया था और ये शेयर नीचे में बारह परसेंट की तेज़ी पर भी आ चुका था, लेकिन लास्ट में जो क्लोजिंग हुई है वो साढ़े सत्रह परसेंट की तेज़ी के साथ हमें देखने को मिली है। बट जिस भी निवेशक ने इसको हाई लेवल से पिक कर लिया, ठीक है, अपने बावन वीक हाई से, तो वो यहाँ से जो अभी फंस चुके हैं। इसके यानी कि कल के मूवमेंट्स कैसे रहेंगे, क्या स्टॉक में कल के दिन भी एक अच्छी खासी रैली बन सकती है या फिर नहीं, और पीएसयू बैंक्स में क्यों आप लोग देखो अचानक से रैली बनते नजर आई है, तो वो भी जानेंगे डिटेल में। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे फ्रेश बावन वीक हाई स्टॉक ने बनाया। उसके बाद आप लोग देखो जो वॉल्यूम आई है काफ़ी हाई वॉल्यूम, चौंतीस करोड़ उन्नीस लाख की बहुत ज़बरदस्त वॉल्यूम लगी है, जिसके चलते स्टॉक में ये ब्रेकआउट हुआ है। तो ये ब्रेकआउट एक फॉल्स ब्रेकआउट होगा या फिर एक जेन्युइन ब्रेकआउट है, चलिए वो देख ले। तो उससे पहले यहाँ पर आप लोग देखो कुछ एक नेगेटिव संकेत निकल कर आए हैं, जैसा कि आरएसआई है। आरएसआई आपको 89.4 पर दिखाई दे रहा है, सॉरी एमएफआई। वहीं अगर बात करें आरएसआई की तो 84 पर है। तो ये दोनों के दोनों आप लोग देखोगे स्ट्रांगली ओवरबोट जोन में आ चुका है। तो ऐसे में खतरे थोड़े बढ़ जाते भी, ओवरबोट जोन में गए हैं तो ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस बढ़ रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपको बिल्कुल सावधानी के साथ चलना चाहिए। यहाँ पर आप लोग देखोगे भी ये शेयर तीस रुपये के आसपास था, तब हमारे पास एक कमेंट आया था, उस उन्होंने पूछा कि इसके अंदर क्या क्या है। देखो भाई, अगर आपको रिस्क लेना है तो रिस्क लेकर स्टॉक में बैठ सकते हो, ये मैंने आपको वहाँ पर बोला था, लेकिन देखो पर्सनली वीडियो नहीं बनाया, ये मैं भी बोलता हूँ। तो चलिए अब देख लेते हैं अभी इसके आगे के क्या कुछ मोमेंटम हमें देखने को मिल सकते हैं। रिटर्न्स काफ़ी शानदार, वन मंथ में फोर्टी सेवन परसेंट के, थ्री मंथ में नाइन्टी थ्री परसेंट के, सिक्स मंथ में वन जीरो वन और वन ईयर में फाइव वन फाइव वन। तो काफ़ी शानदार रिटर्न्स इसने निकाल के दिए हैं। एक सरकारी कंपनी है जिसके अंदर आप लोग देखोगे जो प्रमोटर्स हैं, यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, तो उनकी जो टोटल हिस्सेदारी है ninety four point four ninety six point four percent, तो काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग हमें दिखाई दे रही है। उसके बाद एल आई सी के पास वन पॉइंट टू परसेंट के आसपास, तो पब्लिक के पास बहुत ज़्यादा कम स्टेक है, ठीक है। एफ आई ने अपना प्रीवियस क्वार्टर से जो स्टेक है वो डिक्रीज़ किया है, म्यूचुअल फंड ने भी डिक्रीज़ किया है। तो यहाँ पर ये सब कुछ हमें देखने को मिला। तो चलिए अब देख लेते भी इसके आगे के क्या कुछ मूवमेंट रहेंगे, डाटा वगैरह कैसा है। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी आईओबी से रिलेटेड जो डाटा देखने को मिला है, प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी, उनतालीस रुपये चालीस पचास पैसे, ओपन हुआ उसी भाव पर, फिर स्टॉक ने लो लगाया एक छोटा सा, उनतालीस दस तक स्टॉक नीचे में गया। उसके बाद आप लोग देखो जो रैली बनी ना ज़बरदस्त, सैंतालीस रुपये चालीस पैसे तक स्टॉक ऊपर में गया, जो इसकी ट्वेंटी परसेंट की लिमिट है ना, वो स्टॉक ने आपको दिखाई। उसके बाद लास्ट में आप लोग देखोगे स्टॉक में गिरावट आया सडनली और ये शेयर लगभग छियालीस रुपये चालीस पैसे के भाव पर क्लोजिंग लेते नजर आया है। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर आप लोग देखोगे एक बड़ा सेल ऑर्डर आते हुए नजर आया है, लगभग उनतालीस हज़ार बत्तीस, उनतालीस लाख बत्तीस हज़ार क्वांटिटी का, यानी स्टॉक के ऊपर सेलिंग प्रेशर है। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात करें तो लगभग बारह परसेंट के करीब डिलीवरी भी कम उठी है। प्लस आप लोग देखोगे सेलिंग, सेलिंग ऑर्डर आया है तो इससे स्टॉक के ऊपर थोड़ा जो है आप लोग देखोगे दबाव बढ़ सकता है। तो यहाँ पर जिस भी निवेशक की होल्डिंग है उन्हें यहाँ पर बिल्कुल सावधानी के साथ चलना है, क्योंकि स्टॉक ने जहाँ से भागना स्टार्ट किया तीस रुपये के आसपास से, तो ऊपर में प्रॉफिट बुकिंग के संकेत काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसलिए यहाँ पर आपको बिल्कुल सावधानी के साथ स्टॉक के साथ चलना है। और वैसे भी पी एस यू बैंक्स हैं या आप लोग देखोगे भी रेलवे सेक्टर की कंपनी है, वो काफ़ी शानदार जो है भी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसके लेवल। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे हमें जो ना अभी ये इसका एक ब्रेकआउट लेवल देखने को मिला जो कि छत्तीस रुपये पिचासी पैसे रहा है। उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक ने पीछे मुड़ के देखा ही नहीं है। तो यहाँ से अब आप लोग देखोगे स्टॉक में एक हैवी सेलिंग आ सकती है, जैसा कि हमें लास्ट में देखने को मिला। ठीक है, लास्ट में आपने देखा बीस परसेंट का सर्किट में लॉक होकर स्टॉक एकदम से अचानक से टूटा ऊपर के भाव से। तो ऐसे में स्टॉक के ऊपर सेलिंग प्रेशर बढ़ सकता है, इसलिए चालीस रुपये बीस पैसे का इसका पहला सपोर्ट है। सेकंड हमारा नीचे में रहेगा लगभग छत्तीस रुपये और पिचासी पैसे का। तो ये इसके दो सपोर्ट निकले अभी नीचे में, इससे पहले कोई भी सपोर्ट नहीं है। और यहाँ से जो शेयर है ये आप लोग देखोगे बहुत सारे निवेशकों की इसके अंदर होल्डिंग है। तो यहाँ पर आप जो ना अभी एक और ऐसा लेके चल सकते हो जो कि तिरतालीस रुपये नब्बे पैसे का यहाँ पर बन रहा है, तो ये भी आप लोग लेके चल सकते हो। पहला रहेगा तिरतालीस नब्बे का, दूसरा चालीस रुपये बीस पैसे का और तीसरा फिर छत्तीस का है। तो ये इसके तीन सपोर्ट निकले हैं नीचे में। और ऊपर में आप लोग अभी के टाइम तो स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए चलना चाहो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक अच्छी कंपनी है, ठीक है। और गवर्नमेंट कंपनी के ऊपर तो बहुत ज़्यादा विश्वास करने लगी है भाई पब्लिक भी, ठीक है। तो यहाँ से लॉन्ग टर्म में इसके अंदर पैसा बन सकता है। बट आपने देखा होगा अभी और भी बहुत सारे स्टॉक, इंडियन बैंक हो गया, ठीक है, बैंक ऑफ इंडिया, उन शेयरों में भी काफ़ी अच्छी शानदार रैली बनते नजर आई है। तो पी एस यूज़ में सभी में अच्छी खासी रैली थी, ठीक है। पीछे रेलवे सेक्टर में काफ़ी शानदार दमदार रिटर्न्स निकाल कर दिए हैं। अभी पी एस यू बैंक्स काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो ऐसे में उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, लेकिन घबराना नहीं है। जिन्होंने लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगाया है वो लॉन्ग टर्म के लिए, और जो शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर कर रहे हैं वो लेवल्स के ऊपर खास करके ध्यान रखें। तिरतालीस नब्बे का पहला सपोर्ट, सेकंड रहेगा चालीस रुपये बीस पैसे का। तो ये इसके लेवल्स बन रहे हैं। मेरी तरफ से बाय सेल की कोई रिकमेंडेशन है नहीं। And thank you for watching the video.